हेलो फ्रेंद्स वेल्कम तो कुकिंग विद फातिमा आज हम बनाएंगे चिकन कटले इसके लिए हमें चाहिए चार बॉइल पोटेटो मैंने बॉइल करके रखे हैं दोनों कैपसिकम ड्राइडन यलो और एक छोटा गाजर हमें सिर्फ हाफ लिया है कैपसिकम पूरा नहीं ल और चार मिर्ची है और हरा धनिया दो एक ब्रेट क्रम्स और किमा इसमें से मैंने पानी बिल्कुल निकाल लिया है जड़ा भी फानी नहीं होना चाहिए चिकन का कीमा है और हम सिंब्ला मिर्च और तीनों चीज़को बारी-बारी कट करेंगे हमारा गाजा और सिंब्ला मिर अब इसमें हम डाल देंगे, साथ में आलू को भी मैश कर लेंगे हम, और जो हम नो हरी मिर्च, चार हरी मिर्च कटी हुई है, वो डालेंगे, हरा धनिया, अरी जम्माज, गरम मसाला पाउडर, टेस के साथ से नमक, और दो बड़ी जम्माज, ब्रेट क्रम्स, और इसको हम भोर अच्छे से मिक्स करेंगे, अपने हाट से, मेने हाट को अच्छे से अच्छे से डोल ि गो, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, सिसको ठोड़ा स्मेश कर लिया है, इसमें चिकण का कीमा दालेंगे, और इसको फिर साफ अच्छे से मिक्स करेंगे, आलू को ज़र भी और रहना रहना दर Tram oder Gart Ola, अच्छे से hoda करना चाहिए है हमारा सब कुछ अच्छे से मेश हो गया है मैंने ओयल भी गरम करने के लिए रख गया है और अब हम इसकी कटलेज बनाएंगे ब्रेट प्रण्स दालूंगी और दो अंडे तोड़ूंगी करने पानी लिया है ताकि हमारा यह चिपके नहीं हाथी में और इस तरी किसम कटलेज बनाएंगे आपको जैसे शेप देनी आप दे सकते हैं बेड क्रिम्स में लेंगे यह लंफास कर देंगे अब इसको ब्रेट क्रिम्स में लेके हम इसमें कोट कर देंगे इसको फ्राइ कर देंगे एग में एग्स के गोल में कर दो देंगे आपको शोड़ किसमें आपको अब देंगे खिर्णी आपको काथ गिरे एक एक करके हम बाकी शर्ट फ्राइ कर लेते एक साइट से हमारे फ्राइ हो चुके है अब इसको टर्न करेंगे लगबर हमको तीन उनिक लगा फ्राइ होने में अब इसको टर्न करते हैं और आप इस दम ध्यान से करना ताकि वो हमारे छूटे ने उसको बाल बाल हम पलतेंगे भी नहीं ताकि हमारे छूटने का दर रहता है इसमें दोनों तरफ से फ्राइ हो चुका है अब हम इसको निकाल लेते हैं आप मिडियम ब्लेंपे ही इसको फ्राइ करना जाए पिश्यू में निकाल लेते हैं ताकि एक्स्ट्रा ओल निकल जाए तैयार हुचकी अब इसको पैटिंग कर देते हैं यह चिकन कटले आप जरूर बना के खाईए स्नेक्स में या बच्चों के टीफिन में भी आप सुबह दे सकते हैं और बागी कटले यह बना के आप जरूर खाईए और बताईए रेसिपी आपको कैसे लिए थैंक्यू पर वाचिंग अबर दिखिए यह चूर दिखिए